Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. देखिए, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा परीक्षा कैलेंडर जो है जारी कर दिया गया है 2023-24 का। तो जो आगामी परीक्षाएँ होंगी तो उनकी जो है डेट और माह, यानी किस महीने जो है वो परीक्षाएँ होंगी, जिससे कि आप लोग जो है वो अपनी तैयारी जो है वो जारी कर पाएँ, तो ये जारी हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा, ये डेट आपकी 9 सितंबर 2023 आई है। वहीं पर कनिष्ठ लेखाकार एवं तहसील राजस्व लेखाकार संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 17 सितंबर, तो इन्होंने डेट भी जो है वो जारी कर दी है। ठीक है, संविदा महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता सीधी भर्ती परीक्षा 24 सितंबर को, संविदा नर्स सीधी भर्ती परीक्षा 24 सितंबर को इवनिंग में, संगणक सीधी भर्ती परीक्षा 14 अक्टूबर 2023 को, पर्यवेक्षक महिला आंगनवाड़ी कार्यकर्ता भर्ती परीक्षा ये 14 अक्टूबर को आई है। वहीं कृषि पर्यवेक्षक सीधी भर्ती परीक्षा 21 अक्टूबर 2023, सुपरवाइजर महिला अधिकारिता भर्ती परीक्षा 21 अक्टूबर 2023, वहीं पर उप कारापाल सीधी भर्ती परीक्षा दिसंबर, यानी डेट नहीं दी है, ये है कि दिसंबर में आपका एग्जाम होगा। छात्रावास अधीक्षक ग्रेड थर्ड, ये भी दिसंबर में ही है। पर्यवेक्षक महिला सीधी भर्ती परीक्षा दिसंबर में ही है। कनिष्ठ अभियंता संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा जनवरी में, ठीक है, 2024। प्लाटून कमांडर सीधी भर्ती परीक्षा जनवरी 2024 में, छात्रावास अधीक्षक ग्रेड थर्ड फरवरी 2024, कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा फरवरी 2024, patwari सीधी भर्ती परीक्षा फरवरी 2024, जिसमें आप देखते हैं कि बहुत ज़्यादा जो है बड़ी संख्या में बच्चे जो हैं इस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं। ठीक है, और ये जो भर्ती परीक्षा है इसमें आपका कोई सीईटी नहीं मांगा गया है। patwari सीधी भर्ती परीक्षा आपका डायरेक्ट जो भर्ती परीक्षा होती है वही है, जो कि आपकी फरवरी में एग्ज़ाम होगा, इसकी तैयारी में आप लग जाएं। जिलेदार सिंचाई सीधी भर्ती परीक्षा फरवरी 2024। तो यहाँ अभी शिक्षा विभाग के द्वारा जो है जो कैलेंडर है वो अभी जारी नहीं हुआ है और लगता है कुछ ही दिनों में जो है वह भी जारी हो जाएगा। तो जो बच्चे कंप्यूटर में जैसे सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या संगणक सीधी भर्ती परीक्षा की तैयारी में लगे हुए हैं, तो डेट जो है वो आ गई है और आप लोग अपनी तैयारी जारी रखें। आप लोगों को पहले से ही जो आप लोग फॉर्म भर भी चुके हैं। और patwari सीधी भर्ती परीक्षा देखिए फरवरी 2024 में होगा और इसमें कम से कम छः माह जो है वो आपको तैयारी के लिए चाहिए ही होते हैं। एकदम जो है आप सोचें कि नोटिफिकेशन आएगा जब हम तैयारी स्टार्ट करेंगे तो आप लेट हो जाओगे, ठीक है, जिसमें भारी संख्या में बच्चे जो है एग्ज़ाम देते हैं।
और कुछ ही दिनों में जो है rpsc भी जारी कर देगा परीक्षा कैलेंडर, जिससे कि आपको ये आइडिया हो जाएगा कि हमें जो है किसकी तैयारी करनी है, कितना समय हमें मिलेगा। क्योंकि एक बार जब स्टूडेंट को ये पता होता है कि हमें जो है इस परीक्षा के लिए इतना टाइम मिल रहा है जो सफिशिएंट है और हम लोग इसकी तैयारी कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से, तो उस तैयारी में वो जुट जाते हैं। ठीक है, नोटिफिकेशन का वेट जो है वो आप बिल्कुल ना करें। यदि आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो कि नोटिफिकेशन जल्द से आ जाता है, फॉर्म भर जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि एग्ज़ाम के लिए जो है वो आपके पास टाइम इतना नहीं मिल पाता है। जैसे कि आपने देखा था कि third grade, first grade, second grade, second grade में आपको बहुत टाइम मिला, लेकिन फर्स्ट ग्रेड और थर्ड ग्रेड में आप, आपको टाइम भी नहीं मिल पाया, सिलेबस भी बदल चुका था। ठीक है, इसीलिए जो है वो मैं आपको कहती हूँ कि तैयारी जो है वो रेगुलर रखिए। जितनी भी परीक्षाएं हैं, चाहे आप इसमें देख रहे हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड परीक्षाएं ले या फिर आप देखते हैं कि rpsc परीक्षा ले, ठीक है, यहाँ पर rajasthan जीके जो है वो आपको भरपूर मात्रा में पूछा जाएगा हर एग्जाम में, और यही मैं आप लोगों से कहती हूँ। और rajasthan जीके जिसका मजबूत है वो किसी भी एग्जाम को निकाल लेगा rajasthan में। ठीक है, तो यही मैं आप लोगों से जो है वो कहती आ रही हूँ और आप लोग इस चीज़ को जो है वो बिल्कुल सीरियस लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, यदि कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो आती है तो वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। Thank you.